Hello friends, welcome to our channel MNP knowledge school. Friends, LIC अपने ग्राहकों को कई इंश्योरेंस पॉलिसी मुहैया कराती है, जिसमें ग्राहक को कई बेनिफिट मिलते हैं। लेकिन कई बार कुछ ऐसी पॉलिसीज़ होती हैं जिसे पॉलिसी धारक भूल जाते हैं। अगर आप भी कभी LIC पॉलिसी धारक हैं या थे तो उसका आसानी से आप घर बैठे पता कर सकते हैं कि आपका भी कोई बकाया तो नहीं है। लावारिस राशि या बकाया वो अमाउंट होता है जो पॉलिसी धारक की अचानक मृत्यु हो जाने पर पॉलिसी का क्लेम ना करने से या क्षतिपूर्ति का दावा ना करने से बीमा कंपनी के पास एकत्र पैसा हो जाता है। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे अपने वीडियो में कि अगर आपका भी कोई पैसा LIC के पास है तो आप उसे कैसे पता कर सकते हैं और कैसे पा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, LIC अपने ग्राहकों को अपने बकाया दावों या उसके साथ बकाया राशि को चेक करने की सुविधा देता है। व्यक्ति अपने दावों की जानकारी LIC की वेबसाइट से प्राप्त कर सकता है। ग्राहकों को इसके लिए LIC वेबसाइट पर जाकर पॉलिसी नंबर, पॉलिसी धारक का नाम, जन्मतिथि और पैन कार्ड नंबर की जानकारी देनी होगी। आपको बता दें कि पॉलिसी नंबर और पैन कार्ड नंबर ये ऑप्शनल है, लेकिन पॉलिसी धारक का नाम और जन्मतिथि सबसे अहम जानकारी है, जिसके बिना आप इसे पता नहीं कर सकते हैं। अब जानते हैं कि आप इसे चेक कैसे करेंगे, अपनी कोई बकाया राशि है या नहीं है, इसे आप LIC पे कैसे चेक करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आप LIC होम पेज पर जाएं। आपको पेज के सबसे नीचे वाले हिस्से में लिंक की तलाश करनी होगी। अगर आपको इसे खोजने में दिक्कत होती है तो होम पेज के दाएं कोने पर सर्च टैब में unclaimed amount टाइप कर सकते हैं। अब आप अपनी डिटेल भरकर चेक कर सकते हैं। यदि आपको पता चले कि आपकी LIC पॉलिसी में आपका भी कुछ लावारिस बीमा धन है तो आप या लाभार्थी सीधे LIC से संपर्क कर सकते हैं और राशि के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद कंपनी केवाईसी जैसी औपचारिकताएं पूरी कर लावारिस देय भुगतान की प्रक्रिया शुरू कर देती है।
आपको बता दें कि किसी भी धोखाधड़ी के दावों से बचने के लिए केवाईसी अनिवार्य होता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो जिस पे आप अपने भूले हुए इंश्योरेंस पॉलिसी का क्लेम किस प्रकार से LIC से ले सकते हैं इसके बारे में। I hope आपको ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you, have a nice day and keep smiling.